har har mahadev, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रेखा, आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज की इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं कि सावन में हर रोज़ हर दिन बाबा भोलेनाथ की पूजा किस प्रकार से करें। आज की वीडियो में आप देख पाएंगे कि मैं बिल्कुल साधारण और सरल विधि से पूजा करती हूँ ताकि आपके लिए भी वीडियो हेल्पफुल हो और पूजा करने में कभी किसी प्रकार की कोई दुविधा ना हो, हमारे मन में किसी प्रकार का कोई संशय ही ना रहे। काफ़ी लोग व्रत रखते हैं, पूजा करते हैं, लेकिन मन में अनेकों तरह की धारणाएं रखते हैं, अनेकों तरह का वहम पाल लेते हैं कि पूजा कर रहे हैं, हमारी पूजा स्वीकार होगी या नहीं होगी, पूजा में गलती हो गई है, कभी भोलेनाथ उन्हें श्राप ना दे दें। तो देखिए, आप बिल्कुल ना डरें। जब भी आप भोलेनाथ की पूजा करें तो मन में पूरी आस्था, अटूट विश्वास और श्रद्धा के भाव आपको अवश्य ही रखने चाहिए, चाहे आपके पास सामग्री थोड़ी सी ही क्यों ना हो। मेरा भोला भंडारी मात्र थोड़ी सी चीज़ों से आपकी बहुत सारी मनोकामनाएं पूरी करता है। अगर आप पूरी श्रद्धा, अटूट आस्था और पूरे भाव के साथ अगर पूजन करते हैं। सबसे पहले जब भी आप शिव पूजा करें तो आपका मुख उत्तर दिशा की तरफ ही रखें। अगर आप आपका मुख उत्तर दिशा की तरफ रखते हैं तो शिव पुराण के अनुसार आपकी पूजा का, आपकी प्रार्थना का हजार गुना ज़्यादा फल आपको प्राप्त होता है। सबसे पहले शिवलिंग को जल से अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद चंदन से तिलक करें और शिव जी को कभी भी हल्दी, रोली, कुमकुम आप ना लगाएं, लेकिन गणेश जी और माँ मंगला गौरी को हल्दी, कुमकुम, रोली आप ये सभी चीज़ें लगा सकते हैं। बाबा भोलेनाथ के लिए वर्जित है, लेकिन गणेश जी को और माँ मंगला गौरी को सिंदूर अवश्य ही चढ़ाना चाहिए। भोलेनाथ को जिस तरह सप्ताह के दिनों में सोमवार का दिन सबसे अधिक प्रिय है, उससे भी अधिक भोलेनाथ को सावन का महीना है। सावन के महीने में उनका पूजा करने से, उनकी आराधना करने से आप अपने मन की अनेकों इच्छाओं को पूरी कर सकते हैं। बाबा भोलेनाथ की जब भी आप पूजा करें तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप अकेले बैठकर ही पूजा करें, क्योंकि सावन का महीना चला हुआ है, कोई ना कोई कोई ना कोई मंदिर में आता जाता ही रहता है। तो आप अपनी पूजा को बीच में बिल्कुल भी ना रोकें और आप कंटिन्यू बाबा भोलेनाथ के मंत्रों के साथ आप शिव पूजन करते रहें। चावल और चने की दाल चढ़ाने के बाद आप रक्षा सूत्र मोली में से थोड़ा थोड़ा कलावा तोड़कर वस्त्र का भाव करते हुए सभी को वस्त्र रूप में कलावा अर्पित करेंगे। आप अपने साथ इतना रक्षा सूत्र अवश्य लेकर जाएं कि सभी परिवार को आप वस्त्र रूप में मोली अर्पित कर पाएं और उसके बाद माता पार्वती और शिव जी का गठबंधन अवश्य करें। अगर सौभाग्यवती स्त्रियां पूरे सावन शिव परिवार का पूजन करती हैं और इस तरह से गठबंधन करती हैं तो माँ मंगला गौरी उनको भरपूर आशीर्वाद देती हैं। उनके पति की तरक्की होती है, घर में सुख समृद्धि और बरकत बढ़ोतरी सदैव बनी रहती है।
सावन के महीने में अगर आप कुछ ना भी कर पाएँ तो एक लोटा जल शिवलिंग पर अवश्य अर्पित करें और माँ मंगला गौरी से अपने सुहाग की रक्षा के लिए, उनकी तरक्की के लिए उनकी मांग में सिंदूर लगाएं, हल्दी लगाएं। देखिए मैं इधर हल्दी लगा रही हूँ तो माँ मंगला गौरी को आप हल्दी जरूर लगाएं। सुख सौभाग्य की प्रतीक है हल्दी और भोलेनाथ को इस तरह भस्म आप अवश्य ही अर्पित करें। भोलेनाथ को भस्माधारी भी कहा गया है। अगर आप अपने घर पर अपने हाथों से स्वयं भस्म बनाकर भोलेनाथ को अर्पित करते हैं तो न जाने भोलेनाथ कब किसको क्या दे डालें, तो इसलिए भस्म आप अवश्य ही अर्पित करें। भस्म का आप लेपन कर सकते हैं, त्रिपुंड बना सकते हैं, तिलक लगा सकते हैं और इसी तरह से चारों तरफ भोलेनाथ का श्रृंगार भी कर सकते हैं। शिव पूजा में भगवान गणेश जी को दुर्वा अवश्य ही अर्पित करनी चाहिए। दुर्वा करने से हमें आरोग्य प्राप्त होता है, हमारे अंदर जो भी कमियां हैं, बुराई है या कोई भी रोग दोष है वो समाप्त होता है। माँ मंगला गौरी को गुड़हल के लाल रंग के फूल बेहद प्रिय हैं। आप जब भी इनका पूजन करें, अगर मिल जाए तो आप इन फूलों का इंतजाम जरूर करें और भोलेनाथ को आंकड़े के फूल आप अवश्य ही अर्पित करें। आंकड़े के फूल चढ़ाने से आपको हजारों सफ़ेद फूल चढ़ाने का सौभाग्य प्राप्त होता है और इस तरह से फूलों की वर्षा भोलेनाथ पर अवश्य ही करनी चाहिए। अगर आपको मिल जाए तो मोगरा के फूल भोलेनाथ को बेहद प्रिय हैं। मोगरा के फूलों की माला बनाकर अर्पित कर सकते हैं या इस तरह से फूलों से उनका श्रृंगार कर सकते हैं। जब आप इस तरह पूरे भाव से, श्रद्धा से भोलेनाथ का पूजन करते हैं, अभिषेक करते हैं, तो आपके बंद किस्मत के द्वार भी इसी सावन में भोलेनाथ जरूर खोलते हैं। पूजा अपनी कंटिन्यू करते रहें, किसी की तरफ कोई ध्यान ना दें, नहीं किसी दूसरे से किसी दूसरों की बातें करें, क्योंकि अक्सर महिलाओं में ये आदत होती है कि पूजा करती रहती है लेकिन किसी दूसरे से अपने घर की या किसी तीसरे की बुराई करती हैं। तो इन बातों को आप ध्यान में रखें। शिव पूजा कर रहे हैं तो शिव पूजन में आप बिल्कुल पूरी तरह से ही बाबा भोलेनाथ की भक्ति में लीन हो जाएं और संपूर्ण पूजा हो जाने के बाद एक बार पुनः जल से शुद्धिकरण अवश्य करें। दीपक का और संपूर्ण पूजा का आपको शीतलीकरण अवश्य ही करना चाहिए। इस तरह अगर आप पूजा करते हैं तो मेरा यकीन मानिए इस सावन के रहते ही भोलेनाथ आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी अवश्य करेंगे। इतनी आस्था और विश्वास एक बार रखकर तो देखिए, वो भोलेनाथ हैं, सबकी सुनते हैं, आपकी भी अवश्य सुनेंगे। इस तरह से बिल्कुल साधारण विधि से पूजा करके आपको भोलेनाथ से क्षमा प्रार्थना और दो मिनट भोलेनाथ के मंदिर में बैठकर अपनी कोई भी जो मनोकामना है वो आप भोलेनाथ के समक्ष अवश्य रखें। सारी पूजा हो जाने के बाद आपको शिवलिंग के समक्ष इस तरह से माथा अवश्य ही टेकना चाहिए। अगर इस तरह से आप माथा टेकते हैं तो पूजा में अगर जाने अनजाने में कोई भी त्रुटि हो जाती है तो भोलेनाथ उसे शीघ्र ही क्षमा कर देते हैं। अगर आपको शिव पूजा का संपूर्ण लाभ चाहिए तो पूजा करने के बाद बाबा भोलेनाथ की आदि परिक्रमा भी आप अवश्य करें।
अगर आप आदि परिक्रमा बिल्कुल इस तरह से करते हैं तो आपकी पूजा का आपको संपूर्ण लाभ प्राप्त होता है। आपके पास जो भी थोड़ी बहुत पूजा सामग्री है उसी से एक बार सावन में जाने का, भोलेनाथ का पूजन करने का नियम बनाकर तो देखिए। भोलेनाथ आपकी समस्त कामनाएं पूरी करें, ऐसी मैं भोलेनाथ से प्रार्थना करती हूँ। मेरे यूट्यूब परिवार पे जो भी मेरी फैमिली है, भोलेनाथ उन सभी की मुरादें पूरी करें, उन सभी को स्वस्थ रखें, सुखी रखें, ऐसी मैं प्रार्थना करती हूँ। आशा करती हूँ कि इस संपूर्ण जानकारी से आपको लाभ प्राप्त अवश्य होगा। अगर यह वीडियो आपके लिए उपयोगी हो और पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। har har mahadev.